Good morning students, how are you? कैसे हैं आप लोग? आ, कल मैंने आपको पार्ट आ, तीन Our Houses पढ़ाया था ना। आज मैं उसी चैप्टर का पेज नंबर थर्ड पढ़ाऊंगी। कल मैंने आपको फर्स्ट सेकंड पढ़ाया था ना, आज मैं आपको पेज नंबर थर्ड पढ़ाऊंगी आ, उसी चैप्टर का। ओके, do you know, क्या आप जानते हो, there are many other kinds of houses. बहुत प्रकार के घर होते हैं, बहुत ही प्रकार के घर होते हैं, क्या आप जानते हो? This house is a tent. ये जो आपको पिक्चर में हाउस दिखाई दे रहा है ना, वो उस घर को क्या बोलते हैं? Tent house. This house, यह घर, is means है, ए मीन्स एक, टेंट मीन्स टेंट, यह घर एक टेंट है। It is made up of canvas. Canvas मतलब जो जैसे आपने शादी आदि में देखी है ना, कनाते बोलते हैं जिसको हिंदी में, वही लगा के उसको टेंट हाउस बनाते हैं। It is a movable movable house. Movable house means movable house means इसको किसी भी तरीके से मोड़ा जा सकता है। Tents are used by the people living in the deserts. Tent house का यूज वहाँ करते हैं जो लोग डेजर्ट्स यानी कि रेगिस्तान में रहते हैं, क्योंकि वो तो एक स्थान से दूसरे स्थान पर उसको लगा लेते हैं। Do you know tents are mostly used by soldiers and NCC cadets. अब क्या आप जानते हो कि टेंट्स हाउस का ज़्यादातर यूज कौन करता है? सोल्जर, सिपाही और एनसीसी जो कैंप वाले बच्चे होते हैं वो करते हैं। This house is called an igloo. इस हाउस में इस तरफ जो आपको पिक्चर दिखाई दे रही है ना, इसको कहते हैं igloo. It is made up of snow. ये किसकी बनी होती है? बर्फ के। Eskimos live in such houses. इस घर में रहने वाले लोगों को एस्किमोस कहते हैं। Igloos are found in Greenland. जो ग्रीनलैंड होती है वहाँ पर इग्लूज को पाया जाता है। This house is called a house boat. इस घर को कहते हैं हाउस बोट, जो क्योंकि घर बोट पर हाउस बना है ना, तो इसको क्या कहेंगे? House boat. It is a house on boat. It means यह is means है, ए मीन्स एक, हाउस मीन्स घर, ऑन बोट मीन्स नाव पर। ये घर नाव पर होता है। House boats are mainly found in Kashmir in India. House boats जो होते हैं मुख्यतः कहाँ पाए जाते हैं? कश्मीर। भारत में कहाँ पर पाए जाते हैं हाउस बोट? कश्मीर में। Do you know That a house boat in China is called a sampan. क्या आप जानते हो चाइना में हाउस बोट को सैम्पेन कहते हैं? क्या कहते हैं? Sampan. This is a caravan. ये कौन सा है? कारवा। ये caravan is a house on wheels. एक कारवा का घर जो होता है वो किस पर बनता है? व्हील्स पर बनता है। It is a movable house. ये कैसा होता है? मूव करने वाला, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने वाला। People living in deserts live and move in a caravan. People जो होते हैं वो डेजर्ट्स, जो डेजर्ट्स यानी रेगिस्तान में रहते हैं, वो इन घर का प्रयोग करते हैं, एक टेंट हाउस का प्रयोग करते हैं और एक कारवां घर का हाउस का प्रयोग करते हैं, क्योंकि उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना पड़ता है, इसलिए वो इस प्रकार के घर का, इस प्रकार के हाउस का यूज करते हैं। Okay students, read this chapter very carefully. Thank you.